आज हम लोग अग्रपूजा खंडकाव्य के द्वितीय सर्ग, सर्ग का मतलब होता है अध्याय, द्वितीय सर्ग का सारांश लिखना सीखेंगे। इसके पहले मैंने आपको इसके पहले सर्ग का सारांश बता दिया है। यदि आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जा करके या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक है, आप वहां से पहले भाग को देख लीजिए, क्योंकि जब आप पहले भाग को देखे रहेंगे तो दूसरा भाग आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। हम लोग दूसरे सर्ग का सारांश लिखना सीखें उसके पहले कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जिनके बारे में जानना आवश्यक है। पहले हम लोग उसको जान लेते हैं, फिर हम इसको हल करते हैं। देखिए, यदि खंड काव्य की बात करें तो हम लोगों के उत्तर प्रदेश में नौ खंड काव्य चलते हैं और ये अलग-अलग ज़िले के लिए अलग-अलग निर्धारित हैं। तो आप ये पता कर लीजिए कि आपके ज़िले में कौन सा खंड काव्य चलता है, केवल उसी की तैयारी कीजिए, बाकी खंड काव्य से आपको कोई मतलब नहीं है। ठीक है, पहली चीज़। जैसे मैं यदि अपनी बात करूं तो हम इलाहाबाद या प्रयागराज के हैं, तो हमारे यहाँ अग्रपूजा चलती है, तो हम केवल अग्रपूजा की बात कर रहे हैं, तो आप पता कर लीजिएगा, पहली ज़रूरी चीज़। दूसरी बात देखिए, कभी भी प्रश्न को जल्दी में या आधा पढ़ के उत्तर मत दीजिए, चाहे आप कक्षा दस का एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे बारह का, या आगे चल के आप नौकरी वाली बहुत सारी परीक्षा देंगे, वहाँ भी आप प्रश्न को पूरा पढ़िए। ऐसा इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि यदि हम अपनी यूपी बोर्ड की बात करें तो कभी-कभी वो इस तरह से परिवर्तन कर देता है कि हमको पता नहीं चलता है। ठीक है, जैसे अभी की मैं बात करूँ, ध्यान से हमारी बात को समझिए। पहले क्या होता था, हिंदी में जो पहला प्रश्न होता था वो विकल्प का होता था, केवल एकमात्र प्रश्न पहले का क विकल्प होता था, बाकी नहीं होता था। लेकिन इस बार जो यूपी बोर्ड ने अपनी साइट पर हिंदी का मॉडल पेपर लोड किया है, उस पर पांच बहुविकल्पीय प्रश्न पूछा है, यानी आपकी परीक्षा में पांच बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ऐसा उसने पहले हमको नहीं बताया, कोई सूचना नहीं दी, और उसने पांच प्रश्न कर दिए। तो छोटे मोटे परिवर्तन होते रहते हैं, इसलिए प्रश्न को हमेशा पूरा पढ़िए और उसके बाद ही उत्तर दीजिए। ठीक है, तीसरी चीज़ ये है कि हम लोग देख लें कि दूसरे सर्ग पर प्रश्न कैसे बन सकते हैं, संभावित प्रश्न। तो यदि पहला प्रश्न आपके सामने है, देखिए, अग्रपूजा खंड काव्य के द्वितीय सर्ग का सारांश लिखिए, या वो ऐसे पूछ सकता है, अग्रपूजा खंड काव्य के द्वितीय सर्ग समारंभ की कथा वस्तु संक्षेप में लिखिए, या वो ऐसे भी पूछ सकता है, अग्रपूजा खंड काव्य के समारंभ सर्ग, ये द्वितीय हटा दे, समारंभ सर्ग का सारांश लिखिए। तो यदि कहीं भी द्वितीय सर्ग या सभा सभारंभ शब्द आता है तो आप मान के चलिए कि आपको द्वितीय सर्ग का जो हम लोग सीखने जा रहे हैं यही उत्तर में लिखना है। ठीक है, चलिए अब हम लोग सारांश पर चलते हैं।
एक बात और देख लीजिए, देखिए मैंने डाला है प्रश्न उत्तर नंबर बारह का ग। चूँकि अभी तक जो भी पेपर आए हैं हिंदी के, उसमें अग्रपूजा बारह के ग नंबर पर ही होता था, लेकिन आप इसको ज़रूर देख लीजिएगा पेपर में कि बारह के ग में अग्रपूजा है कि घ पर है कि अंग पर है, क्योंकि ये चीज़ें अगर बदल देगा तो आपके पाठ्यक्रम पर कोई प्रभाव तो पड़ना नहीं है। तो आप कंफर्म कर लीजिएगा कि ग पर है तो ग डालिए, घ पर है तो घ डालिए, जो भी है वो डालिए। उसके बाद प्रश्न जो भी पूछा है प्रश्न के आधार पर आप हेडिंग डालेंगे। जैसे मैंने हेडिंग डाली अग्रपूजा खंड काव्य के द्वितीय सर्ग समारंभ की कथा वस्तु। उसके बाद डैश डालने के बाद हमको सारांश लिखना है। देखिए मैं अभी जो लिखा हूँ ये आपको पढ़ के नहीं सुना रहा हूँ, बल्कि मैं अपने शब्दों में जो जो ये सारांश लिखा है मैं आपको अपने शब्दों में बता रहा हूँ। फिर मैं जो लिखा हूँ इसको भी पढ़ के बताऊँगा। पहले मेरे शब्दों में सुनिए कि मैंने लिखा क्या है। देखिए जो पहला सर्ग था उसके सारांश के अंत में मैंने ये बताया था कि जो धृतराष्ट्र हैं, जो कौरवों के पिता हैं, वो पांडवों यानी अर्जुन, भीम, नकुल, सहदेव, पांडवों को आधा राज्य देने के लिए तैयार हो जाते हैं और आधे राज्य के रूप में उनको खांडव वन, जंगल वाला हिस्सा दे देते हैं। ठीक है, अब जब उनको जंगल वाला हिस्सा मिल जाता है तो वो अपनी माता कुंती और कृष्ण को को साथ में लेकर के खांडव वन में आते हैं। अब खांडव वन जंगल है तो वहाँ कैसे रहेंगे, तुरंत तो रह नहीं सकते थे। तो जब इस समस्या को श्री कृष्ण ने देखा तो उन्होंने विश्वकर्मा भगवान से अनुरोध किया। विश्वकर्मा भगवान आए और खांडव वन में इंद्रप्रस्थ नाम का एक सुंदर जो है राज्य स्थापित किया, सुंदर नगर बनाया और वहाँ पे जो है युधिष्ठिर राजा बन गए और राज्य करने लगे। उनके साथ जो प्रजा लोग आए थे, जो प्रजा आई थी, वो भी सुखपूर्वक वहाँ पे रहने लगी। सभी जो है छोटे बड़े का सम्मान करते थे, शिक्षा व्यवस्था अच्छे अच्छे से चल रही थी, सब कुछ अच्छा हो रहा था। जब श्री कृष्ण ने देखा कि युधिष्ठिर को अब किसी प्रकार की परेशानी नहीं है राज्य चलाने में, सब कुछ अच्छा हो रहा है, तो वो माता कुंती से आज्ञा लेते हैं और पांडवों से विदा लेकर के वो अपनी राजधानी द्वारिकापुरी, अपने नगर द्वारिकापुरी लौट आते हैं और यहीं पर जो है आपका द्वितीय सर्ग है वो समाप्त हो जाता है। ठीक है, उसके बाद द्वारिकापुरी में आने के बाद क्या होता है ये हम तीसरे सर्ग में पढ़ेंगे। अब यही चीज़ देखिए, अब जो मैंने बताया है इसको आप अपने शब्दों में लिख दीजिए। ये ज़रूरी नहीं कि मैंने जो लिखा है ऐसे ही लाइन हो, ऐसे ही शब्द हो, बातें यही हो, आप अपने तरीके से लिख सकते हैं, लेकिन जो मैंने लिखा है मैं वो आपको पढ़ के सुना देता हूँ। हेडिंग आप डाल लेंगे, हेडिंग डालने के बाद लिखेंगे अग्रपूजा खंड काव्य का दूसरा सर्ग समारंभ है।
इस सर्ग का आरंभ धृतराष्ट्र द्वारा पांडवों को राज्य के आधे हिस्से के रूप में खांडव वन का हिस्सा मिलने के बाद हस्तिनापुर से विदा होकर पांडव श्री कृष्ण जी के साथ खांडववन पहुँचे। तब श्री कृष्ण ने विश्वकर्मा जी से अनुरोध करके वहाँ स्वर्गलोक जैसा इंद्रप्रस्थ जैसे या जैसा वाक्य में बने, स्वर्गलोक जैसे इंद्रप्रस्थ की रचना कर दी। पांडवों के साथ, पांडवों के साथ आया जन समूह, जो प्रजा आई थी, आया जन समूह वहाँ सुखपूर्वक जीवन जीवन व्यतीत करने लगा। राज्य की प्रजा धर्मराज यानी युधिष्ठिर, धर्मराज युधिष्ठिर से संतुष्ट एवं प्रसन्न थी। राज्य के गुरुकुलों में शिक्षा प्राप्त करने वाले सभी शिष्य भद्र माने अच्छा, उत्तम, अच्छा भद्र व्यवहार करते थे। राज्य के निवासी आदर्श जीवन व्यतीत कर रहे थे। सभी व्यक्ति बड़ों का सम्मान करते थे तथा छोटों से स्नेह एवं प्यार का व्यवहार करते थे। राज्य में किसी प्रकार की अव्यवस्था या उच्च श्रृंखलता दिखाई नहीं देती थी। महाराज युधिष्ठिर तथा उनके राज्य की कीर्ति तथा यश का विश्व में सब ओर प्रसार होने लगा। युधिष्ठिर को अच्छी तरह से प्रतिष्ठित करने के बाद श्री कृष्ण कुंती से आज्ञा लेकर पांडवों से विदा ली और इंद्रप्रस्थ से द्वारिका चले गए। और आपके दूसरे सर्ग की कथा यहीं पे समाप्त हो जाती है। अब इसके आगे हम लोग अगले वीडियो में तीसरे सर्ग के बारे में जानेंगे कि इसके बाद क्या होता है। ठीक है, आज इतना।